पुणे के Serum Institute of India ने Covishield और Covovax नाम से कोरोना वैक्सीन बनाई है। हैदराबाद की Bharat Biotech ने Covaxin का निर्माण किया। रूस निर्मित वैक्सीन का नाम स्पुतनिक वी है। Biological E लिमिटेड ने Corbevax वैक्सीन तैयार की। ये सारे वैक्सीन भारत में उपलब्ध है। अब कई देशों में कोविड के मामले बढ़ रहे हैं। हैदराबाद की Bharat Biotech ने iNCOVACC नाम से एक नया intranasal vaccine बनाया है। वाह! कंपनी ने 27 दिसंबर 2022 को घोषणा की कि टीका वितरण के लिए तैयार है। वैक्सीन को Central Drug Standard Control Organisation से अनुमति मिली है। बहुत खूब। जनवरी 2023 के अंतिम सप्ताह में वैक्सीन को जनता के लिए उपलब्ध करा दिया जाएगा। लोग Co-WIN ऐप के ज़रिए अपने vaccination स्लॉट को बुक कर सकते हैं। नेज़ल टीके की कीमत निजी अस्पतालों में आठ सौ रुपये और उस पर टैक्स होगी और केंद्र और राज्य सरकार के अस्पतालों में तीन सौ पच्चीस रुपये होगी। लागत पूरे भारत में समान होगी और आप किसी एक को चुन सकते हैं। iNCOVACC 18 वर्ष से अधिक आयु वाले लोगों के लिए उपलब्ध होगा। iNCOVACC ने लार में काफ़ी एंटीबॉडी स्तर दिखाया, जो लार की बूंदों के माध्यम से वायरस के संक्रमण और संचार को रोकने में मदद कर सकता है। इसने बेहतर प्रतिरक्षा भी प्रदान की, इसलिए नाक का टीका लाभकारी होगा। नेज़ल वैक्सीन पहले के टीके की तुलना में अलग और बेहतर उपयोगी है, जिसमें टीके को प्रशासित करने के लिए सिरिंज का उपयोग किया जाता था, जिसे कोल्ड स्टोरेज और परिवहन की आवश्यकता होती थी, जिसके लिए प्रशिक्षित लोगों की भी आवश्यकता थी। नेज़ल टीका फ़ायदेमंद है क्योंकि इसे कम श्रम शक्ति की आवश्यकता होगी और इसे प्रशासित करना आसान और तीव्रित होगा।
क्या आप सभी जानते हैं कि चीन के हेबई और जेजियांग प्रांत में कोविड मामलों में भारी वृद्धि हो रही है। इन क्षेत्रों के अस्पताल कोविड रोगियों को लेने से मना कर रहे हैं क्योंकि बेड उपलब्ध नहीं है। हैरानी की बात यह है कि कई जगहों पर ऐसा हो रहा है। चीन में एक मिलियन यानी 10 लाख लोग रोजाना संक्रमित हो रहे हैं। इस बीच 27 दिसंबर 2022 को भारत ने एक सौ सत्तावन नए कोविड मामले दर्ज किए। ISH News ने आईएसएल में सात्विक मूवमेंट वीडियो का अनुवाद किया है। इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए इस वीडियो को ज़रूर देखिए।